सब्सक्राइब करेंगे क्लास 9 का एक्सराइब 13.8 का क्वेशन नबर 10 आपको बस दियान से पढ़ना इसको बिल्कुल इसी है बहुत इसी है टेंथ क्वेशन है क्या बोला एक या बोला इसको फिल करने के लिए मतलब इसको फिल करने के लिए मतलब मतलब इसकी पूचिए है कि इसमें कितना मेडिसिन आ सकता है जिइसके जितने हाइगा उतने ही तो हम फिल करेंगे वाल्यूम तो बॉट 물 करने के लिए इसमें कितना दशाने पड़िए तो इसके हमें क्या निकालने पड़ेगे capacity की कितना water hold कर सकता है इसी तरह यह है तो बहुत इजी है student करते हैं क्या बोला है हमें diameter diameter of capsule diameter of capsule कितना है 3.5 mm ओके तो radius हो जाएगा हमारा radius of capsule radius of capsule क्यों हो जाएगा 3.5 divided by 2 क्योंकि radius क्या होता है diameter का हाफ होता है 3.5 divided by 2 mm ठीक है यह हमारा आगया अब यहां से decimal लटा है नीच आगा 10 okay then 2 7 जा no sorry 5 2 जा 5 7 जा okay then 7 upon 4 mm तो radius हमारा हो गया 7 upon 4 mm अब हम simply इसका volume निकाल देंगे volume of capsule volume of capsule क्यों हो जाएगा 4 by 3 pi r cube which is equals to 4 by 3 pi is 22 upon 7 and r radius is 7 upon 4 multiply by 7 upon 4 multiply by 7 upon 4 which is equals to 7 से 7 cancel 4 से 4 cancel and 2 11 जा 2 2 जा right तो यहां पर हमारा आजाएगा 11 multiply by 7 7 जा 11 multiply 7 7 जा 49 upon 3 2 जा 6 6 4 जा 24 जब इन दोनों को multiply करेंगे student हमारा आएगा 5 3 9 upon 24 mm cube क्योंकि हमारा volume की unit क्या थे cubic होती है तो इसको जो डिवाइड करेंगे तो हमारा आजाएगा 22.46 mm cube तो student यही हमारा होगे इतना meter cube medicine is needed to fill क्या हो जाएगा hence approximately 22.46 mm cube medicine is needed is needed to fill capsule to fill capsule you